मैं अवाक हूँ। इस दुखद समाचार को साझा करना कठिन है। इसका उत्तर आप सभी भली भांति जानते हैं। ये देखिए, भारत विश्व कप दो हज़ार तेईस का फाइनल ऑस्ट्रेलिया से हार गया। दुख की बात है कि हम ऑस्ट्रेलिया से कप जीतने से चूक गए। ये उनका छठा विश्व कप खिताब था। भारत इससे पहले दो बार उन्नीस सौ तिरासी और दो हज़ार ग्यारह में विश्व कप जीत चुका है। हम तीसरी बार विश्व कप जीतने से चूक गए। आप सभी मैच का स्कोर और अन्य विवरण भली भांति जानते हैं। मैं आपको मैच के दौरान घटी घटनाओं के बारे में बताने जा रहा हूं। ऑस्ट्रेलिया ने भारतीय टीम को आसानी से हरा दिया। भारतीय टीम उदास, बिखरी हुई और हतोत्साहित थी। रोहित शर्मा, विराट कोहली, मोहम्मद शामी और कुछ अन्य खिलाड़ियों की आंखें आंसुओं से लबलबा उठी। हालांकि मोहम्मद सिराज अपने आंसुओं पर काबू नहीं रख सके और अपनी जर्सी से अपनी आंखें पोंछते दिखे। स्टेडियम में मौजूद सभी दर्शक हार से उदास थे। मैच के बाद सड़कों पर पटाखे नहीं फोड़े गए और सड़कें बिल्कुल खाली थी, क्योंकि लोग हार से दुखी होकर अपने घरों में बैठे थे। हम सब भी दुखी थे। हालांकि हैरानी की बात यह है कि कई लोगों ने भारतीय टीम के प्रदर्शन और कड़ी मेहनत की सराहना की। पहले के समान जब भी भारत हारता था तो क्रिकेटरों की फोटो जलाई जाती थी, उनके घरों में पत्थर फेंके जाते थे। ऐसा कुछ नहीं हुआ। भारतीय दर्शक जागरूक हो गए हैं। लोगों ने टीम को काफ़ी सकारात्मक प्रक्रिया और प्यार दिया और कईयों ने कहा कि हम दो हज़ार सत्ताईस विश्व कप में और मजबूत होकर उभरेंगे। उन्नीस सौ पचहत्तर में विश्व कप शुरू होने के बाद से एक बार ऑस्ट्रेलिया अंत तक अजेय रहा था और खिताब अपने नाम किया था। हालांकि भारत के लिए ये वैसा नहीं था जिसने फाइनल तक पहुंचने और जीतने के लिए कुछ मैचें जीती और कुछ हारी, लेकिन दो हज़ार तेईस वर्ल्ड कप में भारत उन्नीस नवंबर फाइनल तक अजेय रहा था। दस मैचों में अजेय रहने के बाद आखिरकार वे फाइनल में हार गए। ये पहली बार था जब भारत किसी विश्व कप में अजेय रहा हो। आशा है कि हम भविष्य में और मजबूत होकर उभरेंगे। मैच के बाद प्रेजेंटेशन समारोह के दौरान जब उदास भारतीय टीम अपने पदक पाने के लिए इंतजार कर रही थी, महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर उनके पास जाकर उन्हें ढाढ़स बंधाते नजर आए। राहुल द्रविड़ ने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा, ड्रेसिंग रूम में दुख और उदासी का माहौल है। जीत और हार दोनों खेल का हिस्सा है और दोनों को स्वीकार करना होगा। हर सूर्योदय के बाद एक रात होती है जो हमेशा के लिए नहीं होगी। कल सूरज फिर उगेगा। इसी प्रकार अंधेरे के बाद उजाला होता है और आदि। ये जीवन है। टीम ने बहुत दृढ़ संकल्प के साथ बहुत मेहनत की। आशा है कि हम दो हज़ार सत्ताईस में मजबूत और बेहतर बनकर रहेंगे। द्रविड़ ने टीम के प्रयास की सराहना की। हैरानी की बात यह है कि टीवी पर या फोन पर हॉटस्टार पर मैच देखते समय हम में से किसी ने ये नहीं देखा, लेकिन सोशल मीडिया पर एक वीडियो था। अजीब बात है, एक ऑस्ट्रेलियाई दर्शक ने फ्री पैलेस्टाइन के नारे वाली टी शर्ट और पैलेस्टीनी झंडे के रंग वाला मास्क पहन रखा था। जब विराट कोहली बल्लेबाजी कर रहे थे तो उसने सुरक्षा का उल्लंघन किया और विराट कोहली को गले लगा लिया। ये टीवी या ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर नहीं दिखाया गया, बल्कि सोशल मीडिया पर उपलब्ध था। हालांकि सुरक्षाकर्मियों ने उसे तुरंत वहां से हटा दिया। स्टेडियम में लगे कैमरे इसे कैसे नहीं कैद कर पाए? हो सकता है कि मीडिया टीम सतर्क हो गई हो और उन्होंने इसे संपादित करने के लिए कैमरे को किसी और एंगल पर कर दिया हो। आश्चर्यजनक। घटनाओं के एक दुखद मोड़ में आप जानते हैं कि कपिल देव उस भारतीय टीम के कप्तान थे जिसने अविस्मरणीय उन्नीस सौ तिरासी का विश्व कप जीता था। उन्नीस नवंबर दो हज़ार तेईस को विश्व कप फाइनल के लिए कपिल देव मौजूद नहीं थे। आश्चर्यजनक। कपिल ने कहा, मुझे बी सी सी आई ने आमंत्रित नहीं किया था, उन्होंने मुझे नहीं बुलाया, इसलिए मैं नहीं गया। इतना सरल है। मैं चाहता था तिरासी की पूरी टीम मेरे साथ वहां रहे। बी सी सी आई ने उन्नीस सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ उन्नीस तक सभी विश्व कप विजेता कप्तानों के साथ चैंपियंस वॉक की योजना बनाई थी, लेकिन कपिल की तरह कोई भी विजेता कप्तान कार्यक्रम में मौजूद नहीं था। साथ ही दो हज़ार ग्यारह विजेता भारतीय टीम के कप्तान एम एस धोनी भी मौजूद नहीं थे। कपिल ने कहा, मुझे आमंत्रित नहीं किया गया। मैं समझ सकता हूं कि वो एक बड़ा आयोजन था और बी सी सी आई बहुत व्यस्त रही होगी, इसलिए कभी-कभी वो भूल जाते हैं, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता। हालांकि वे गुस्से में लग रहे थे।
कई लोगों ने कमेंट की कि बी सी सी आई के पास प्रधानमंत्री मोदी, फिल्म स्टारों, यूट्यूबर, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और अन्य लोगों को आमंत्रित करने का समय था, लेकिन भारतीय क्रिकेट के दो सबसे महत्वपूर्ण कप्तान को नहीं, जिन्होंने भारत के लिए विश्व कप जीता था। कई लोगों ने नाराजगी भरी कमेंट्स की क्योंकि बी सी सी आई ने उन दोनों को आमंत्रित नहीं किया था। एक मजेदार घटना में एक edited video clip social media पर पोस्ट किया गया था। वीडियो क्लिप में दिखाया गया कि प्रधानमंत्री मोदी ऑस्ट्रेलियाई उप प्रधानमंत्री के साथ कप्तान पैट कमिंस को विश्व कप ट्रॉफी सौंप रहे हैं और फिर पी एम मोदी अचानक मंच छोड़कर चले जाते हैं। कमिंस वहां खड़े हैरान रह जाते हैं। हालांकि वीडियो में और भी बहुत कुछ था और ये वास्तव में थोड़ा आश्चर्यजनक था। प्रधानमंत्री मोदी और ऑस्ट्रेलियाई डेप्यूटी पी एम ने कमिंस को विश्व कप ट्रॉफी सौंपी और फिर उनसे हाथ मिलाकर बधाई दी। बधाई देने के बाद दोनों नेता कमिंस का अकेला और अगले तीस सेकंड के लिए असहज छोड़कर मंच से चले गए, जबकि बैकग्राउंड में पटाखे फूट रहे थे। हालांकि पी एम मोदी गलत नहीं थे क्योंकि वह मंच के पास खड़े ऑस्ट्रेलियाई टीम के सदस्यों को बधाई देने के लिए नीचे उतरे थे। इससे लोगों को आश्चर्य हुआ कि क्या प्रधानमंत्री मोदी डर गए थे। आपको याद है, एक बार ऑस्ट्रेलियाई टीम ने एक टूर्नामेंट जीतकर एन सी पी नेता शरद पवार से ट्रॉफी लेते समय उन्हें मंच से धक्का दे दिया था। लोग उस वक्त गुस्से में थे और सोच रहे थे कि क्या प्रधानमंत्री मोदी ने सोचा कि उनके साथ भी ऐसा ही होगा। क्या मजेदार घटना है। खैर, हमें उम्मीद है कि भारत अपनी ट्रेनिंग और मेहनत से दो हज़ार सत्ताईस का विश्व कप जीतेगी।